मत्य प्रदेश में अभी सरकारी कारेलाई केवल पांच दिन ही खुलेंगे सरकार के नए आदेश के बाद कयासों पर विराम लग गया है इससे पहले सरकार के आदेश में केवल 31 अक्तूबर तक ही सरकारी कर्मचारियों को हफते में 5 दिन काम करने के निर्देश दिये गए थे अब नए आदेश के बाद मार्च 2022 तक सरकारी कारेलय सप्ता में केवल 5 दिन ही खुलेंगे दरसल कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के चलते बदले सरकारी कारेलयों को सप्ता में 5 दिन खोलने और कर्मचारियों की संख्या को आधा करके कम करने की चूट शाषन निर्दी थी वर्तमान में प्रदेश में कोविड वैक्सिनीशन के चलते ज्याद अतर आबादी को वैक्सिन लग चुकी है वहीं तीसरी लहर को लेकर जो आशंका जताई जा रही थी उसकी भी टीका करन के बाद संभावना कम दिखाई दे रही है इसलिए कयास लगाए जा रही थे कि प्रदेश सरकार जल्द ही सब्ता में पांच दिन कारेलाई को खोलने के आदेश को वापस ले सकती है शुक्रवार को जारी हुए सरकार के आदेश के मुताबिक पुर्व में 22 जुलाई 2021 को रज्जी शार्षन द्वारा COVID-19 महमारी के रोप थाम एवं बचाव के संबंद में संपूर्ण प्रदेश के शार्ष के कारलेयों के कारी दिवस सब्ता में पांच दिवस यानी सोमवार से शुक्रवार निर्धारित किया गया था वहाँ आदेश 31 अक्टूबर तक प्रभाव शील है अब रज्जी शार्षन द्वारा अब यहाँ निर्णय लिया गया है कि उसी आदेश को 31 मार्च 2022 तक बड़ा दिया जाए अतहा अब सब्ता में पांच दिन काम करने का आदेश मार्च 2022 तक प्रभाव शील रहेगा मत्रिप्रदेश शार्षन द्वारा पांच दिन का सब्ताह 30 मार्च 2022 तक लागू रहेगा इसकी सराहना करते हुए कर्मचारी नेता उमा शंकरतिवारी ने मुख्य मंतरी से मांग की है कि पांच दिन का सब्ताह लागू रखा जाए ऐसा होने से पर्यावरण की रक्षा सडकों पर यातायात कम होगा कारिशमता बढ़ेगी बिजली पानी के रूप में खर्च होने वारा करोडों रुप्या सरकार का बचेगा मज्य प्रदेश त्रतिय वर्ग शार्च के कर्वचारी संग प्रदेश सचीव उमा शंकरतिवारी ने कहा कि कई रज्यों में पांच दिन का सब्ताह पहले से ही लागू है